अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका सिविल सर्विस यानी कि ias, UPSC हो, फिर चाहे आपका स्टेट PCS हो। और देखिए जब मैं स्टेट PCS कहता हूं ना, तो उसमें आप देखें कि सिविल सर्विस की तरह आपके राज्य में जो PCS का एग्जाम होता है ना, वो कवर हो जाता है। और फिर आप देखेंगे कि यूपी में uppcs होता है, बिहार में bpsc होता है, राजस्थान में rpsc होता है, एमपी में mppsc होता है। सभी राज्यों में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। और आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम भी होते रहते हैं तमाम सेंट्रल लेवल पर, लेवल पर आप देखते हैं SSC, Bank, Railway और इस तरह के अनेकों एग्जाम। राज्यों में आए के शिक्षक भर्तियां हो गई, पुलिस कांस्टेबल हो गया, एसआई दरोगा हो गया, आपका पटवारी हो गया, और इन सब में करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। तो मैं हमेशा कहता हूं कि कम से कम आप लोग एक न्यूज़पेपर हर हाल में फॉलो करते रहिए। और अगर हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए बेस्ट है दैनिक जागरण, और इंग्लिश मीडियम से हैं तो इंडियन एक्सप्रेस हो गया, द हिंदू हो गया, ये भी पढ़ते रही रहा करिएगा। कुरुक्षेत्र पढ़ा करते रहा करिएगा, योजना पढ़ा करते रहा करिएगा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि जब आपका मंथ खत्म होता है ना, तो उसके लास्ट में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस उस महीने में जो घटनाएं घटी होती हैं उनसे देख लेते हैं, और इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछ लेता है और उनके हम लोग विस्तार से आंसर भी देख लेते हैं। तो मंथली करंट अफेयर्स से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है, उसमें आप देखिए पिछले सालों का भी करंट अफेयर्स मिल जाएगा और पिछले महीने का भी आपको वहां मिल जाएगा। ये आप देखिए फरवरी महीने का है। फरवरी महीने में जो घटनाएं घटी उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए कौन से क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते हैं, किस तरह के बन सकते हैं, उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और आप देखेंगे ये फरवरी 2023 क्या है, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। यहाँ ऊपर अगर आप लोग देखें ना, तो आप लोगों को यहाँ देखिए ऊपर ये करंट अफेयर्स फरवरी 2023 का है, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो वहां जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। कौन व्यक्ति हाल में संदीप सिंह के स्थान पर भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हुए हैं? गोविंद चक्रधर, दिनेश शर्मा, जमन चौधरी, अमनप्रीत। इनमें कौन होंगे? तो इसमें आप देखेंगे कि अमनप्रीत होंगे। कौन होंगे? अमरप्रीत होंगे, यानी कि डी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा। और एक बात आपको बता दूं, देखिए पड़ोसी अगर हमारे पाकिस्तान जैसे हों, चाइना जैसे हों, तो हमें आप देखिए कि वायु यानी कि बादलों से भी आप अपनी रक्षा करनी होती है, वरना आप देखिए कहीं ऊपर से भी कोई हमला ना कर दे हमारे देश में, कुछ घटनाएं ना घटा दे, इसलिए हमारी वायुसेना है। जल सेना देखते हैं, जल के द्वारा भी आप देखते हैं कि आतंकी हमले करवाए जाते हैं, तो जल सेना हो गई। थल सेना आप देखिए यहाँ से पाकिस्तान से आएंगे तो थल सेना हमारी कमान संभालती है, तो ये आप लोग देखते हैं।
तो इसमें डी ऑप्शन लगा देना। एक फरवरी 2023 को भारतीय तटरक्षक बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है, बताइए। ये आप देखेंगे कि इसमें सैंतालीसवां, बयालीसवां, पैंतालीसवां, उनचासवां भारतीय तटरक्षक बल ने, तो ये आप देखेंगे सैंतालीसवां, कितना सैंतालीसवां है। और भारत की समुद्री सीमा में प्रवेश करने वाली हर आसन्न सेवाएं, सेवाओं की निगरानी करता है हमारे भारतीय तटरक्षक बल, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। उन्नीस सौ अठहत्तर में सक्रिय हुआ था, तो इसमें सी ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि किस सरकार ने गुजरात, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश। एक तो क्या है कि मध्य प्रदेश में है आपके चुनाव इसी साल, तो मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की हुई है। और इसमें आप देखेंगे कि जिनकी उम्र तेईस साल से साठ साल की उम्र है, उन महिलाओं को एक हजार रुपये महीना देने की बात हो रही है। और मैं आप लोगों से पहले भी कुछ बातें कहता रहा हूँ कि इस तरह की योजनाओं के बारे में अगर गरीबों को होती हैं तो उन्हें जरूर आप लोग बता दिया करिएगा, और वो जिससे इस योजनाओं का फायदा उठा सकें। और हर साल आप देखेंगे बारह हजार रुपये दिए जाएंगे इस योजना के तहत, तो जरूर आप लोग बता दीजिएगा। और मध्य प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भोपाल इसकी राजधानी है, और इसकी सीमा अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश से लगती है, राजस्थान से लगती है, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। आगे चलकर आप देखते हैं कि एक नवंबर सन दो हज़ार में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। यहाँ विधानसभा में दो सौ तीस सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री, मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। यहाँ का क्षेत्रफल देखें तो क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश। आपका तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है एमपी आपका मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व आर्द्रभूमि दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व आर्द्रभूमि दिवस की बात कर रहा हूं मैं, बताइए। तो इसमें आप लोग देखेंगे क्या कब मनाया जाता है, एक फरवरी, दो फरवरी, या आप देखिए चार फरवरी या पांच फरवरी। तो आप सभी को बता दूं कि दो फरवरी को ही मनाया जाता है और दुनिया भर में मनाया जाता है। ये आर्द्रभूमि दिवस एक कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने का प्रतीक है जिसे रामसर कन्वेंशन कहते हैं। और दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ईरान, ईरान के एक शहर रामसर में आर्द्रभूमि पर कन्वेंशन हुआ था ये, तो इसलिए आप देखते हैं। और इस बार की थीम की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे it's time for wetlands restoration, इस बार की थीम रखी गई है।
ठीक है, और वेट वेटलैंड्स को आप लोग पृथ्वी की किडनी भी कहते हैं और आर्द्रभूमि कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें बी ऑप्शन होगा आपका, क्या होगा? बी ऑप्शन होगा। अगला है, भारत के किस पड़ोसी देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे परवेज मुशर्रफ का उन्यासी वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है। तो मुझे लगता है कि ये तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान, कहाँ? पाकिस्तान के थे। कहाँ के थे? पाकिस्तान के थे। और 1947 तक हमारा हिस्सा था। अभी आप देखें लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर हो, पंजाब हो, राजस्थान हो, गुजरात, पाँच राज्यों की सीमा हमारी लगती है पा, पाकिस्तान से। ठीक है। प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस की बात कर रहा हूं तो आप देखेंगे कि ये कब मनाया जाता है? चार फरवरी, पांच फरवरी, छह फरवरी, सात फरवरी। तो ये आप देखेंगे कि कब मनाया जाता है आपका? चार फरवरी को मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस। और विश्व कैंसर दिवस का नेतृत्व 2008 में एक तरह से शुरू की बात हो रही है। और कैंसर के बारे में आपने देखा होगा, पहले किसी को कैंसर हो जाता था तो ऐसा मान लिया जाता था कि उसका काम खत्म है, लेकिन अब तो आप देख रहे हैं कि सब कुछ क्या हो गया, शुरू, मतलब आप देखिए सबका इलाज संभव हो गया। और इसका उद्देश्य आम लोगों को कैंसर के खतरों के बारे में जागरूक और इसके लक्षण से लेकर इसके बचाव के बारे में जानकारी दी जा सके। और विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहल पर 1933 में पहला कैंसर दिवस जेनेवा स्विट्जरलैंड में मनाया गया था। और देखिए डब्ल्यू एच ओ के बारे में बात करें, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और 7 अप्रैल को आप लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस भी तो मनाते हैं। और इस साल की थीम रखी गई है क्लोज द केयर गैप, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पैंसठवें ग्रेमी अवार्ड के विजेताओं की घोषणा हुई है, जो किस क्षेत्र में दिए जाते हैं ये बताइए भाई। चिकित्सा, अर्थशास्त्र, संगीत, प्रौद्योगिकी, किसमें दिए जाते हैं? ये संगीत के सबसे चर्चित पुरस्कार ग्रैमी अवार्ड के विजेताओं का ऐलान हुआ है। और आपको बता दूँ कि पैंसठवें ग्रैमी अवार्ड में भारतीय कंपोजर रिकी केज ने अपना एल्बम डिवाइन टाइटस के लिए रॉक लीजेंड स्टीवर्ट कॉपलैंड के साथ बेस्ट इमर्सिव एल्बम का अवार्ड जीता है। और इस प्रकार की एक क्रेज का लगातार दूसरा ग्रैमी अवार्ड है। तो ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। किसमें? संगीत के क्षेत्र में। तो सी ऑप्शन रहेगा इसमें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी आरोन फ्रेंच ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? ये कई बार पूछ लेता है किस किस खेल किस खेल से जुड़े हुए थे और किस देश के थे। तो एक तो आपको समझ में आ गया, क्रिकेट से जुड़े हुए थे आरोन फ्रेंच। ये आप देखेंगे कहाँ के थे? ऑस्ट्रेलिया के थे। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के।
कौन भारतीय मूल की प्रथम महिला हार्वर्ड हार्वर्ड लॉ रिव्यू की नई अध्यक्ष बनी है? ये आप देखेंगे अप्सरा अय्यर होंगी, अप्सरा अय्यर होंगी, ये ऑप्शन ठीक है। प्रसिद्ध व्यक्ति वाणी जयराम का 77 वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है। ये कौन थे? एक गायक थे। कौन थे? गायक थे। और आप देखेंगे कि इन्होंने तमिल, तेलुगु, मलयालम और मराठी, बंगाली, तेल, तुलु, उड़िया जैसी साउथ की भाषाओं में के अलावा हिंदी, मराठी, भोजपुरी, उर्दू जैसी भाषाओं में भी गाना गाए हैं। ठीक है, तो गायक थे। के सत्यनारायण राजू किस Bank के नए एमडी सीईओ बने हैं? तो आप देखें केनरा Bank के। किसके? केनरा Bank के। तो इसमें ए ऑप्शन ही लगा दोगे। क्या लगा दोगे? ए ऑप्शन ही लगा देना, केनरा Bank. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटक में देखने को मिलता है। किस देश से संबंधित खिलाड़ी कामरान आकमल ने आकमल कमल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? ये कहाँ के थे बताइए? ये आप देखिए पाकिस्तान के हैं। कहाँ के हैं? पाकिस्तान के हैं। फ्रांसीसी खिलाड़ी राफेल वरेन ने किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लिया है? ये आप देखिए फुटबॉल से जुड़े हुए थे। किससे? फुटबॉल से जुड़े हुए थे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, आरबीआई ने रेपो रेट में 0.25% की बढ़ोतरी की है, जो अब बढ़कर कितनी हो गई है? ये 6.50% हो गई है। अब आप लोगों के मन में एक तो आरबीआई के बारे में याद रखिएगा, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया, बैंकों का Bank भी आप लोग कहते हैं जिसे, केंद्रीय Bank है हमारी। 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और रेपो रेट क्या होती है, ये भी तो सवाल आप लोगों से आता है ना। रेपो दर वह ब्याज दर होती है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को एक तरह से क्या देता है, ऋण देता है। ठीक है, तो ये आप लोग समझ लीजिए, पैसा उधार देता है। इसीलिए कहता हूं इकोनॉमी के लिए आप लोग पढ़ा करिएगा, NCERT बेस मजबूत करने के लिए। किस शहर में भारत का पहला गिलास इग्लो इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? ये कहां खोला गया है भाई बताइए? ये आप देखिए कश्मीर में खोला गया है। कहां? कश्मीर में खोला गया है। और 370-35 से हट चुका है जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर को दो भागों में, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे बांट दिया गया है। और यहाँ अगर आप लोग देखें तो देखिए ये है, आप देखेंगे और इसकी सीमा आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में आप देखेंगे लद्दाख और आपकी हिमाचल प्रदेश, और आप देखेंगे आपकी किससे, पंजाब, हिमाचल, देखिए लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और पंजाब से लगती है। लद्दाख की सीमा तीन देशों से लगती है। यहाँ आप देखेंगे कि इसकी सीमा चाइना से लग रही है, अफगानिस्तान से छोटी सी सीमा लग रही है, पाकिस्तान से लग रही है। राज्यों में जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश से लगती है। दिल्ली की तरह जम्मू कश्मीर, किसमें, जम्मू कश्मीर में विधानसभा होगी और लेकिन लद्दाख में विधानसभा नहीं होगी। एक गिलास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है। कांच की दीवार वाले इस रेस्टोरेंट को गुलमर्ग के कोलाहोई ग्रीन हाइट्स होटल ने बर्फ के बीच बनाया है। यह कांच वाला या अनूठा रेस्टोरेंट सबसे अच्छा दृश्य प्रस्तुत करता है और इन ग्लास इग्लू में एक बार में आठ लोग बैठ सकते हैं। देखने में यह ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। तो जाइए कभी तो होकर आइएगा आप लोग। तो बी ऑप्शन ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व दलहन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व दलहन दिवस की बात हो रही है। ये आठ फरवरी, दस फरवरी, ग्यारह फरवरी या फिर आप देखें चौदह फरवरी। तो ये आप लोगों को बता दूं कि कब, दस फरवरी को मनाया जाता है। कब? दस फरवरी को। और आप देखेंगे साल 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष के तौर पर मनाया गया था और इसमें खाद्य कृषि संगठन ने अगुवा भूमिका निभाई थी। इस मुहिम की कामयाबी के बाद दिसंबर 2008 में आयोजित संयुक्त राष्ट्र महासभा के तिहत्तरवें सत्र में हर साल 10 फरवरी को की तारीख को विश्व दलहन दिवस के तौर पर मनाने की गुजारिश की गई थी। और इस बार की थीम क्या रखी गई है? एक सतत भविष्य के लिए दलहन, ठीक है, रखी गई है। यहाँ एक तो आप देखिए खाद्य और कृषि संगठन की बात हुई है, एक संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है। इन संगठनों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना आप देखेंगे 16 अक्टूबर 1945 में हुई थी। रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। और संयुक्त राष्ट्र की बात करें यूएन की, अगर यूएन की हम लोग बात करें ना, यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहा हूं, तो इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा आपको। कौन क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं? बताइए भाई, कौन जड़े हैं? तो ये आप देखेंगे कौन है, रोहित शर्मा है। सी ऑप्शन ठीक है बिल्कुल। किस पुरुष क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? किस क्रिकेटर को मिला है इसमें बताइए। तो इसमें आप देखेंगे कि किसे मिला है, मिला है शुभ शुभमन गिल को। ये है कहाँ के? भारत के। डी ऑप्शन ठीक है। ये आईसीसी के बारे में बात कर लेते हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है।
और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो कब हुई थी? दुबई संयुक्त अरब अमीरात में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। पंद्रह जून दो हज़ार पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस महिला क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? ये आप देखेंगे ग्रेस स्क्रिवेंस इंग्लैंड की थी, बी ऑप्शन ठीक है इसमें। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व रेडियो दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व रेडियो दिवस का आप देखिए, हमारे प्रधानमंत्री ने जब मन की बात शुरू की थी ना, तो सबसे पहले आप देखिए रेडियो पर ही प्रसारित की थी। और रेडियो आप समझते हैं कि मोबाइल हो, आज भी स्मार्टफोन आ गया है, लेकिन अभी भी आप लोग देखते होंगे तो हर मोबाइल में, स्मार्टफोन में भी रेडियो आप लोगों को दिखाई देता है। तो रेडियो की बात हो रही है, विश्व रेडियो दिवस की बात हो रही है, ठीक है। तो ये आप देखेंगे कि इस बार बारहवां वर्ल्ड रेडियो डे था और इस साल रेडियो और शांति की थीम के साथ यह दिन दुनिया भर में मनाया गया है। और तेरह ही वह तारीख थी जब 1946 में अमेरिका में पहली बार रेडियो ट्रांसमिशन से संदेश भेजा गया था और संयुक्त राष्ट्र रेडियो की शुरुआत की थी। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। साल 2010 में स्पेन रेडियो अकादमी ने 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाने का प्रस्ताव रखा था। इसके बाद साल 2011 में यूनेस्को के सदस्य देशों ने इस प्रस्ताव को स्वीकार किया था और साल 2012 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने रे-, विश्व रेडियो दिवस के प्रस्ताव पर मुहर, मुहर लगा दी थी। तभी से आप देखेंगे 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। यहाँ देखिए यूनेस्को की बात हुई है तो इस संगठन के बारे में भी बता देता हूँ आपको। इसकी स्थापना सोलह नवंबर 1945 में हुई थी, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें बी ऑप्शन लगा देना, क्या बी ऑप्शन लगा देना। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू भारत के किस पड़ोसी देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? अरे बताइए, अजीब नाम है। तो ये बना बने हैं कहाँ के? बांग्लादेश। और बांग्लादेश आप देखते हैं कि हम ही लोगों ने भारत ने ही आज़ाद करवाया था। यहाँ आप देखिए पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। 1971 में आप देखिए इसकी आज़ादी को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हो गया था और उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है, असम की सीमा, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है इससे। किस वर्ष 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किसे? ये किया गया है अप्पा साहब धर्माधिकारी को, ठीक है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है। और आपको बता दूं कि 14 मई 1946 को जन्मे धर्माधिकारी ने बीते कई सालों से अंधश्रद्धा निर्मूलन, स्वच्छता अभियान, पौधारोपण जैसे सामाजिक कार्यों में योगदान दिया है। 2017 में उन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है? ये कह रहा है निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स किस यूरोपीय देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? ये आप देखिए साइप्रस के बने हैं। कहाँ के? साइप्रस के बने हैं।
यूरो करेंसी चलती है यहाँ साइप्रस में, और निकोसिया इसकी राजधानी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला है किस, किसे महाराष्ट्र राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? महाराष्ट्र राज्य का, और महाराष्ट्र वैसे भी बहुत चर्चा में रहा, रमेश बैस को। महाराष्ट्र के बारे में अगर हम लोग बात कर लें ना तो देख लीजिए, चलिए राजनीति में बड़ा उठापटक होती रही है यहाँ। तो ये आप देखिए महाराष्ट्र है, मुंबई इसकी राजधानी है। 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था, इसीलिए आप देखते हैं कि 1 मई को महाराष्ट्र दिवस मनाया जाता है। इसकी सीमा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा से लगती है। और यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में अड़सठ अठहत्तर सीटें हैं। महाराष्ट्र में विधानसभा, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, विधानसभा में आप देखेंगे 288 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल में तीसरे पर है, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र, क्रम से टॉप 3 आप लोग याद रख सकते हैं। कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बन गई है? ये कौन है बताइए? ये है आप देखेंगे दीप्ति शर्मा, ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है इसमें। कौन भारतीय मूल के व्यक्ति वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म YouTube के नए सीईओ बने हैं? नील मोहन। कौन? नील मोहन। किसे बी एस राजू के स्थान पर भारतीय थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? ये है M B M V Suchindra Kumar. A option बिल्कुल ठीक है इसमें। किस खेल से संबंधित महान भारतीय खिलाड़ी तुलसीदास बलराम का 87 वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है? ये किससे जुड़े हुए थे? Cricket, football, hockey, kabaddi. तो ये जुड़े थे फुटबॉल से। किससे? फुटबॉल से। और आप देखेंगे इन्होंने उन्नीस सौ बासठ में जकार्ता में दक्षिण कोरिया को 2-1 से हराकर एशियाई खेलों का स्वर्ण पदक जीता था इन्हीं के समय, ठीक है। तो फुटबॉल से। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, यूरोपीय संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? ये आप देखिए 2035 से, 2035 से। 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? यूरोपीय संघ की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व पेंगोलिन दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व पेंगोलिन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये आप देखेंगे फरवरी महीने के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। फरवरी महीने के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। अब जो भी डेट पड़े, इस बार 19 फरवरी को मनाया गया है।
और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य पेंगोलिन जीव की प्रजाति के जो मिट रहा है उनका अस्तित्व उसे बचाना है, ठीक है। उनकी संख्या घटती जा रही दिन प्रतिदिन। बाफ्टा अवार्ड शो 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का अवार्ड मिला है? बाफ्टा अवार्ड में तो ये मिला है ऑस्टिन बटलर को, ऑस्टिन बटलर को, डी ऑप्शन ठीक है। और Academy of Film Television Arts पुरस्कार दिए गए, जिनमें इस साल film All Quiet on the Western Front को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है। इसके अलावा ऑस्टिन बटलर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए तथा केट ब्लैंचेट को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है। डी ऑप्शन होगा इसमें। किस क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीता है? ये आप देखिए सौराष्ट्र ने जीता है। किसने? सौराष्ट्र ने जीता है, तो इसमें डी ऑप्शन लगा देना। बंगाल को हराया है इसने, ठीक है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस दिन मनाई जाती है? मातृभाषा दिवस की बात हो रही है तो ये 21 फरवरी को मनाई जाती है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। और अपने देखिए इसका उद्देश्य यही रहता है कि लोग अपनी अपनी जो भाषा है, मातृभाषा है, उसके प्रति लोगों में रुझान पैदा करना, जागरूकता करना। और इससे पहले संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन के सामान्य सम्मेलन ने 17 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ निन्यानवे में मातृभाषा दिवस मनाने की घोषणा की थी 21 फरवरी को। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है? द कश्मीर फाइल्स को। द कश्मीर फाइल्स को। दादा साहब फाल्के को मूवियों का भारत में जनक भी कहा जाता है, पिता, ठीक है। कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं? ये बने हैं बी वी आर सुब्रमण्यम। और नीति आयोग की बात करें तो आपको मालूम होगा कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया था नीति आयोग, ठीक है। और इसकी 1 जनवरी 2015 में आया था ना, उसी की बात हो रही है। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? पीएम साहब। तो अभी वर्तमान में मोदी साहब हैं, तो मोदी साहब इसके अध्यक्ष हैं। हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा हरियाणा में। कहाँ? हरियाणा साहब में। चलिए एक बार हरियाणा को दिखा देता हूं आपको। देखिए ये है हरियाणा, चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। क्या है? चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। 1 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुई थी। विधानसभा में 90 सीटें, राज्यसभा में 5 सीटें, लोकसभा में 10 सीटें देखने को मिलेंगी। बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के राज्यपाल हैं, मनोहर लाल खट्टर यहाँ के बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं।
कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? ये हैं आप देखें विग्नेश एनआर बने हैं, सी ऑप्शन ठीक है। यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? किसे किया है बताइए? के एल राहुल को, रवीना टंडन को या आयुष्मान खुराना को, हरमनप्रीत कौर को? तो ये आप देखेंगे आयुष्मान खुराना को बनाया है, सी ऑप्शन ठीक है बिल्कुल। प्रतिवर्ष पूरे भारत में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये आप देखेंगे कि 24 फरवरी को मनाया जाता है। किस दिन मनाया जाता है? 24 फरवरी को मनाया जाता है, सेंट्रल एक्सरसाइज डे के रूप में। और आप देखेंगे कि 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क और नमक कानून को बनाया गया था, नमक उसी के उपलक्ष्य में एक तरह से 24 फरवरी। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल बने हैं? ये कौन है बताइए भाई? ये है डॉक्टर राजीव रघुवंशी, डॉक्टर राजीव रघुवंशी, यानी कि डी ऑप्शन ठीक है उसमें। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व चिंतन दिवस कब मनाया जाता है? किस दिन मनाया जाता है विश्व चिंतन दिवस? ये आप देखें 22 फरवरी को मनाया जाता है। दुनिया भर में गर्ल गाइड गर्ल स्काउट को एक दूसरे के लिए सराहना दिखाने की अनुमति देता है और इस दिन को खासतौर पर गर्ल गाइड और गर्ल स्काउट के बारे में सोचने के लिए विश्व भर में मनाया जाता है। इस दिन महिलाओं के सम्मान के तौर पर मनाया जाता है। तो इसमें आप लोग 22 फरवरी लगा दीजिए। किस क्रिकेट टीम ने ICC women T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो ये आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, दक्षिण अफ्रीका को हराकर जीता है। ठीक है। प्रतिवर्ष वर्ल्ड एनजीओ डे किस तारीख को मनाया जाता है? एनजीओ डे के, तो ये आप देखें 27 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 27 फरवरी को। और एनजीओ दिवस लंदन में मार्किस लियोरस एस्केड एस्केडमिस की दिमाग की उपज थी। यह दुनिया भर के विभिन्न गैर सरकारी संगठनों के साथ मनाने और याद रखने करने और सहयोग करने के लिए हर साल 27 फरवरी को आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जारी हुई 2023 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 55 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को 42वां स्थान मिला है। कौन सा? 42वां स्थान मिला है। और बौद्धिक संपदा में आप देखेंगे भारत को पचास पचपन में से बयालीसवां स्थान मिला है। भारत के बारे में कहा गया कि भारत का आकार और आर्थिक रसूख वैश्विक पटल पर बढ़ रहा है। ऐसी स्थिति में भारत आईपी प्रेरित नवाचारों की मदद से अपनी अर्थव्यवस्था का कायाकल्प की मंशा रखने वाली उभरती अर्थव्यवस्थाओं के लिए अग्रणी देश बन गया है। तो चलिए ये भी आप लोग याद रखिएगा ग्लोबल इंडेक्स, ठीक है, के बारे में। क्या होता है, कई बार क्वेश्चंस इससे भी पूछ लेता है, क्या कर लेता है, पूछ लेता है कई बार।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का खिताब जीता है? ये है लियोनेल मेसी। देखिए फीफा की बात करें तो ये फीफा फुटबॉल से जुड़ा हुआ संगठन है। इसकी स्थापना आप देखें 21 मई 1904 में हुई थी। स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा फीफा का, federation federation international de football association. तो इसमें आप लोग लगा दीजिएगा लियोनेल मेसी, अर्जेंटीना अर्जेंटीना के सर्वश्रेष्ठ एक क्या है खिलाड़ी हैं। किस महिला फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2023 2022 जीता है? बताइए, महिला की बात हो रही है। तो इसमें आप देखेंगे एलेक्सिया पुटेलस, एलेक्सिया पुटेलस यानी कि बी ऑप्शन ठीक है। ये कहाँ की है? अर्जेंटीना की है। क्या अर्जेंटीना की नहीं है? अर्जेंटीना की तो लियो लियोनेल मेसी थे, ठीक है। और इसके अलावा महिला स्पेन की खिलाड़ी हैं, स्पेन की, ठीक है। कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण अरुण चावला के स्थान पर एफ आई सी सी आई के नए महासचिव बने हैं? ये है शैलेश पाठक। कौन बने? Shailesh Pathak. Federation of Indian chamber of आप देखें कॉमर्स इंडस्ट्री की बात हो रही, 1927 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? बताइए, ये कब मनाया जाता है? तो आप सभी को मालूम है कि कब मनाया जाता है। ये मनाया जाता है 28 फरवरी को। कब? 28 फरवरी को। और आप देखेंगे कि 28 फरवरी 1928 को भारतीय वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन ने प्रभाव रमन प्रभाव की खोज की थी ना, और चंद्रशेखर वेंकट रमन को इस खोज के लिए साल 1933 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अल्फ्रेड नोबेल की पुरस्कार में जो दिए जाते हैं उन्हीं की बात हो रही है, तो ये भी याद रखिएगा। और 1901 से शुरू हुए थे पुरस्कार दिए जाने, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। तो इस तरह से आप देखेंगे फरवरी महीने के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस थे आपके, उनके आंसर हम लोगों ने विस्तार से देख लिए हैं। और बाकी आप लोग एक न्यूज़पेपर हर हाल में पढ़ते रहिए और जो मैगजीन आती हैं महीने की या पूरे साल की, उन्हें भी पढ़ लिया करिएगा। करंट अफेयर्स, अगर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं सिविल सर्विस की, तो मुझे लगता है बिना न्यूज़पेपर पढ़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है। तो एक न्यूज़पेपर हर हाल में आप लोग फॉलो करते रहिए, ठीक है। अगले मार्च में जो भी घटनाएं रहेंगी उनके बारे में भी हम लोग देखेंगे। आपके कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे जरूर भेज सकते हैं और भेजिएगा जरूर।